आज है शुक्रवार, माँ लक्ष्मी का दिन, और आज मैं वो तरीका बताने वाली हूँ जिससे आपको माँ लक्ष्मी की छप्पड़ फाड़ कर कृपा मिलेगी। आपका हर वो काम पूरा होगा जो आप चाहते हैं। आपको वो जानकारी दूंगी जो आपके लिए फायदा ही फायदा लाएगी, आपको हर नुकसान से बचाएगी। आपको छप्पड़ फाड़ कर कृपा के लिए कैसे पूजा करनी है, लक्ष्मी माँ की पूजा, सब कुछ बताऊंगी, आपका नुकसान नहीं होने दूंगी। आज उस मंगलकारी स्वास्तिक की बात करेंगे जो घर पर लगाते ही महालक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं, और आज आपको वो सौभाग्य का घर कैसा होता है उसकी जानकारी भी दूंगी। बताती हूँ आज का पहला महा उपाय। शादी का योग नहीं बन रहा है तो क्या करें? तो ऐसे में आप रात में तांबे के बर्तन में पानी भरकर विष्णु भगवान की मूर्ति या तस्वीर के सामने रख दीजिए। सुबह अर्ली मॉर्निंग उस बर्तन को लेकर खुले आसमान के नीचे खड़े होकर पात्र में रखे जल से मांग भरें। वापस बर्तन भगवान के सामने रख दें। ध्यान रहे इस बीच कहीं कोई टोके ना, ना कोई कुछ बोले। एक महीना ऐसा ही करें, शादी के योग मजबूत हो जाएंगे। आज आपको लक्ष्मी जी की छप्पड़ फाड़ कर कृपा मिलेगी। आपको छप्पड़ फाड़ कर कृपा पाने के लिए लक्ष्मी जी की पूजा कैसे करनी है ये जानिए। आपको सुबह उठकर कैसे पूजा करनी है वो जानिए। सबसे पहले गणपति जी की पूजा करें, खास मंत्रों का जाप करें, भगवान श्री गणेश जी का आवाहन करें। इससे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। ऑफिस, नौकरी, कारोबार में समृद्धि आती है। भगवान गणेश जी के साथ भगवान शिव जी को याद करना फलदायी होता है। सुबह जल्दी उठें, फ्रेश हो जाएं, फिर भगवान सूर्य देव को जल अभिषेक करें। इसके बाद हाथ में फूल अक्षत लेकर व्रत का संकल्प करें। फिर भगवान शिव जी और गणेश जी की मूर्ति को स्थापित कर पूजा आरंभ करें। एक कलश स्थापित करें, उसमें द्रव्य अक्षत डालकर उस पर आम के पत्तों को अर्पित करें। फिर इस कलश को लाल कपड़े से ढकें। फिर भगवान शिव की भस्म, बेलपत्र, धतूरा, सफेद अंगोछा अर्पित कर पूजा करें और भगवान गणेश जी की पूजा फल, फूल, चंदन, अक्षत दूर्वा से करें। भगवान शिव जी को दूध से बनी मिठाई और गणेश जी को मोदक का भोग लगाएं। इसके बाद धूप दीप से आरती कीजिए। आरती पर भगवान से सुख, शांति और साथ-साथ समृद्धि की कामना करें। आपका कल्याण जरूर होगा। आप अपने घर में स्वास्तिक का निशान जरूर बनाएं, यह आपको बनाना ही चाहिए। तो चलिए आपको स्वास्तिक के बारे में बताती हूँ। ये स्वास्तिक आपके कई संकटों का समाधान कर सकता है। सबसे पहले आपको बताती हूँ कि स्वास्तिक के नाम का मतलब क्या है।
देखिए, स्वास्तिक का अर्थ है बेसिकली सुशब्द, सु अस्ति का, इस सबसे मिलकर बना है स्वास्तिका। देखिए, सु का मतलब होता है अच्छा, अस का मतलब होता है सत्ता या अस्तित्व, और का का मतलब होता है कर्ता या करने वाला। इस तरह स्वास्तिक शब्द का मतलब हुआ अच्छा या मंगल करने वाला। स्वास्तिक के अंदर चारों खाली जगहों पर बिंदु लगाया जाता है। इसे हम दिमाग को केंद्रित करना सिखाते हैं। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, स्वास्तिक के चिन्ह जो हैं ये किसी भी ऊर्जा को, एनर्जी को 108 गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देते हैं, उसे बढ़ा देते हैं। जहां पर भी आपको लगता है कि आपकी लाइफ में एनर्जी कम है, अगर तिजोरी में एनर्जी कम है, तिजोरी के ऊपर स्वास्तिक बनाइए। प्रॉपर्टीज़ में एनर्जी कम है तो प्रॉपर्टी की फाइल के ऊपर स्वास्तिक बनाइए। बही खातों में एनर्जी नहीं है, मूवमेंट नहीं है पैसे की, बही खातों पे एनर्जी बनाइए। सही जगह पर एनर्जी बना, बनाने से, स्वास्तिक बनाने से, लेकिन स्वास्तिक बिना बिंदु के कंप्लीट नहीं है, क्योंकि बिंदु फोकस ऑफ एनर्जी है। बिंदु बनाकर आप उस एनर्जी को कई गुना बढ़ा सकते हैं। आइए आपको आज का दूसरा महा उपाय बताती हूँ। शादी की बात अगर आगे नहीं बढ़ रही है तो देखिए, लड़का या लड़की अगर एक दूसरे को पसंद कर चुके हैं, फैमिलीज की भी रजामंदी है, लेकिन फिर भी शादी की बात आगे नहीं बढ़ रही है, तो आप शिव पार्वती, सीताराम या राधा कृष्ण की पूजा करें। पूजा के बाद उनके पैर छूकर मांग पर लगाएं। जल्दी ही शादी की बात आगे बढ़ेगी। क्या आपको पता है कि स्वास्तिक बनाने के समय रंगों का भी खास ख्याल रखना चाहिए? जी हाँ, आपको अपनी समस्या के हिसाब से स्वास्तिक का कलर तय करना चाहिए। अब आप समस्या सुन लीजिए और फिर समस्या के हिसाब से स्वास्तिक का कलर तय कर लीजिए। लाल स्वास्तिक आपको बनाना है अगर वो समस्या है जो मैं बताने जा रही हूँ। ये रंग शक्ति, साहस और आत्मविश्वास बढ़ाता है। ये कलर प्यार का प्रतीक माना जाता है। नींद ना आना, कमजोरी, ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक करता है। पीला स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। ये रंग विवेक और आत्मसम्मान का प्रतीक है। मानसिक उत्तेजना के साथ ये नर्व की पावर बढ़ाता है। पेट और स्किन के साथ मांसपेशियों की भी ताकत देता है। पेट खराब होने से और खाज खुजली में ये रंग बहुत फायदेमंद होता है। ऑरेंज स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। ये रंग उत्साह और सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। फेफड़ों और ब्रीदिंग प्रोसेस को ठीक रखता है। अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, किडनी इन्फेक्शन में फायदेमंद रहता है ये कलर। हरा स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। कैसी परेशानियां? ये नेचर का कलर है जो हमारी आंखों को सुकून पहुंचाता है, दिल को हेल्दी रखने के साथ साथ हमारे हार्मोन्स का बैलेंस भी ठीक करता है।
स्किन डिजीज और हाई ब्लड प्रेशर में हरा स्वास्तिक आपको फायदा देता है। अब हम बात करते हैं नीले स्वास्तिक की। नीला स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब आपको ये परेशानियां हों। बेसिकली ये कलर एंटीसेप्टिक रोल प्ले करता है। ठंडा होने की वजह से हाई ब्लड प्रेशर को कम रखने में मदद करता है। सिर दर्द, सूजन, सर्दी और खांसी से बचाता है। एक बात का ध्यान रखिए, बीमारी है तो डॉक्टर की सलाह लीजिए, इलाज कराएं, साथ में हम ये स्वास्तिक वाले उपाय कर सकते हैं। फेसबुक पर हमारे व्यूअर विशाल कोरी ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर की है। उन्हें पर्सनल और प्रोफेशनल फ्रंट पर रिजेक्शन फेस करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से वो डिप्रेस्ड हैं। उपाय जानना चाहते हैं। अगर आप बहुत रिजेक्शन फेस कर रहे हैं तो राधा कृपा कटाक्ष पीले कपड़े पर बैठकर इस डायरेक्शन की ओर चेहरा कर कर लगातार कुछ दिनों तक पढ़ें, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। चलिए शो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आपको आज का तीसरा महा उपाय बताती हूँ। कारोबार आगे बढ़ना चाहता है, बिजनेस यानी कि बिजनेस आपका आगे बढ़ना चाहता है, उसमें रिस्क लेना पड़ेगा, पर रिस्क सोच समझ कर लिया जाए तभी आपको प्रॉफिट होगा ना। अगर आप बिजनेस आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं तो फैक्ट्री या दुकान के दरवाजे के दोनों तरफ बाहर की ओर थोड़ा-थोड़ा गेहूं का आटा रख दीजिए। याद रहे, ऐसा करते हुए आपको कहीं कोई देखे नहीं। इस आटे को जैसे जैसे चींटियां खाएंगी वैसे वैसे आपका बिजनेस बढ़ता जाएगा। अब तो आप जान ही चुके होंगे कि किस रंग का स्वास्तिक बनाना आपको फायदेमंद है, लेकिन अब मैं आपको स्वास्तिक से जुड़े कुछ अचूक उपाय बताने जा रही हूँ। बहुत ही सरल उपाय हैं, नोट कीजिए, बहुत काम आएंगे। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर घर के बाहर रंगोली के साथ कुमकुम, सिंदूर या रंगोली से बनाया गया स्वास्तिक मंगलकारी होता है। इसे बनाने से देवी और देवता घर में प्रवेश करते हैं। अगर बिजनेस नहीं बढ़ रहा है तो सेवन थर्सडेज तक नॉर्थ ईस्ट कोने में गंगा जल से अच्छे से क्लीन कर कर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं और साथ-साथ उसकी पूजा करें। इसके बाद गुड़ का भोग लगाएं। जहां पर भी आप देवता की मूर्ति रखते हैं वहां पर स्वास्तिक बनाकर उनके ऊपर जिस भी देवता की मूर्ति रखी जाएगी वो तुरंत प्रसन्न होते हैं। अगर आप अपने ईश देव की पूजा करते हैं तो फिर आपको उस स्थान पर स्वास्तिक जरूर बनाना है। दीपक जलाकर रखे देव स्थान पर आपको स्वास्तिक बनाकर उसके ऊपर पांच धान्य या दीपक जलाकर रखने हैं। कुछ ही समय में मनोकामनाएं पूरी होने लगेंगी। मनोकामनाएं पूरी करने के लिए मंदिर में गोबर का उल्टा स्वास्तिक बनाया जाता है। फिर जब मनोकामना पूर्ण हो जाती है तो वहीं जाकर आपको स्वास्तिक को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देना चाहिए। नींद ना आए तो रात को आपको क्या करना है, सोने से पहले घर के देव स्थान पर यानी कि मंदिर पर इंडेक्स फिंगर से स्वास्तिक बनाना है। इससे बुरे सपने आने और नींद ना आने की समस्या दूर हो जाती है। पितरों की कृपा पाने के लिए गोबर से स्वास्तिक बनाएं। इससे घर में शुभता, शांति और समृद्धि आती है। पितरों की कृपा भी प्राप्त होती है।
एक सुपारी का कलावा दरवाजे की दहलीज के दोनों ओर स्वास्तिक बनाकर पूजा करें। स्वास्तिक के ऊपर चावल की एक ढेरी बनाएं और एक सुपारी पर कलावा बांधकर उस ढेरी के ऊपर रख दें। इस उपाय से धन लाभ होगा। हल्दी का स्वास्तिक, जी हाँ, नॉर्थ ईस्ट में अगर आप बनाते हैं, उत्तर पूर्व में बनाते हैं हल्दी का स्वास्तिक, तो इससे आपकी इंसाइट्स बेटर होती हैं, आपकी बुद्धि तेज चलती है। आप उत्तर दिशा की दीवार पर भी हल्दी से स्वास्तिक बना सकते हैं। इससे आपके पैसे की ग्रोथ होने लगती है। ये बनाने से घर में सुख और शांति भी बनी रहती है। आपका हर दुर्भाग्य सौभाग्य में बदले। चलिए आपको कुछ ऐसी टिप्स देती हूँ, कुछ उपाय बताती हूँ जिससे आपको लक्ष्मी जी छप्पड़ फाड़ कर कृपा देंगी। एक रोटी लें, इस रोटी के ऊपर आप 31 बार उतार कर अपने ऊपर 31 टाइम्स उतार लें। हर बार उतारते समय आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है, ओम दुर्भाग्य नाशिनी दुम दुर्भाग्य नमः। बाद में आपको रोटी को ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़े कर कर रख देना, कोई एनिमल खाए नहीं खाए कोई बात नहीं। इसके बाद आप देखेंगे कि किस्मत के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे। अब आपको कुछ वास्तु टिप्स भी दे देती हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। कई बार मुझसे लोग पूछते हैं कि कहाँ घर लें जहाँ पर सौभाग्य आए, तो आपको ऐसे घरों के बारे में बताती हूँ जहाँ पर दुर्भाग्य होता है। बस उन घरों से दूर रहेंगे तो सौभाग्य आपके पास रहेगा। उजड़े हुए पुराने मकान, फैक्ट्री के आसपास की ज़मीन नहीं लेनी चाहिए। अगर आप नई ज़मीन या मकान लेने जा रहे हैं, ध्यान रखिए जिस स्थान पर सालों से कोई नहीं रह रहा हो, ऐसी जगह पर नेगेटिव एनर्जी होती है। जिस मकान पर कुछ महीनों के बीच मौत होती है, उस जगह को लेने से बचना चाहिए। उजाड़ पड़े मकान या फैक्ट्री नेगेटिव एनर्जी से भरे होते हैं, इनके आसपास ज़मीन नहीं लेनी चाहिए। जिस मकान में किसी ने सुसाइड किया हो उसे भी लेने से बचना चाहिए। जिस मकान में माँ बाप ने बच्चों को तकलीफ पहुंचाई हो उस मकान को भी लेने से बचना चाहिए। ऐसा मकान माँ बाप द्वारा शापित हो जाता है। प्राचीन मंदिर, मठ की खाली जगह पे ज़मीन लेने से बचना चाहिए। जिस भवन में बिजली गिरी हो ऐसे मकान पर कुदरत भी नाराज़ रहती है, इसीलिए ऐसा मकान आपको कहीं पे भी सूट नहीं करेगा। ऐसे मकान को अवॉइड करें। अब गेंद तो आपके ही हाथ में है ना। शो में अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त आ गया है। बिजनेस में अगर अड़चने हैं तो क्या करें? अगर आपके बिजनेस में आए दिन अड़चने या बाधाएं आती हैं तो आप 12 गोमती चक्र लेकर लाल रंग के कपड़े में बांधकर दुकान या अपने ऑफिस के बाहर मेन गेट पर लटका दें। इससे ग्राहकों की संख्या बढ़ेगी, कारोबार में आने वाली बाधाएं दूर होंगी।
चलिए आपके फायदे की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं।
घर को सजाने के लिए आप चाहें कितने भी डेकोरेटिव आइटम्स लगा लें, चाहे आप अलग-अलग तरह की पेंटिंग्स लगा लें, कलर उस पर करवा लें, लेकिन ध्यान रखिए जब भी बात आएगी बेडरूम की तो उसको कई मायनों में खास बनाएगी आपकी बेडशीट। जो भी आप बेडशीट यूज़ कर रहे हैं उसका भी बहुत बड़ा रोल होता है। और अगर आप बेडशीट्स को लेके थोड़ा सा थोड़ा सा कंफ्यूज हैं तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ ख़ास तौर पे राजस्थान की स्पेशल बेडशीट्स और क्या कुछ उनकी खासियत है, क्या कुछ उनका कलेक्शन है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तमाम जो बेडशीट्स हैं और आ, बात करें अगर समर सीज़न की भी तो ऐसे में ख़ास तौर पर इस बात का ध्यान रखा जाता है कि जो भी बेडशीट आप यूज़ करें वो कॉटन की हो। और यहाँ पर जितना भी जितनी भी आप बेडशीट्स देख रहे हैं अलग अलग कलर्स में वो बेडशीट है, इनमें कांथा वर्क और साथ ही साथ ब्लॉक प्रिंटिंग और स्क्रीन प्रिंटिंग की खासतौर पे कलेक्शन देखा जा रहा है। आ, तमाम जो आप ये कलेक्शन देख रहे हैं खासतौर पे ये देखिए, ये थ्रेड वर्क का इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और एक जो ट्रेडिशनल राजस्थानी डिज़ाइन होता है जिसमें आपको हाथी दिखेंगे, आपको रेड और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन भी यहाँ पर दिखेगा। इस इसको कांथा वर्क भी एक तरह से सिग्नेचर ट्रेंड माना जाता है राजस्थान का। और इसी कांथा वर्क में आप देखेंगे कि ये देखिए इस तर, इस तरह के आपको और भी कलर्स कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे जिसमें आपको रेड, ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन कई तरह के यहाँ पे कलर्स हैं। और अगेन जो डिज़ाइन रखे गए हैं जिनमें हाथी आपको दिखेंगे, घोड़े दिखेंगे, जो राजस्थान की जो एक रॉयल जिसे कहते हैं कि जो एक रॉयल्टी होती है उसको कहीं ना कहीं ये जो कांथा वर्क है ये दिखाता है। इसी में आप देखेंगे कि कांथा वर्क में और भी कई सारे डिज़ाइंस होंगे और ख़ास तौर पर थ्रेड से ये जो पूरा काम है ये किया जाता है। इसके अलावा कुछ और कॉटन बेस्ड बेडशीट्स भी आप देख सकते हैं। लाइट रखा गया है कलर्स को, अलग-अलग कॉम्बिनेशन है इनका जिसमें ग्रीन, येलो और बेस जो है वो बिल्कुल वाइट रखा गया है। आप इस तरह का जो कलेक्शन देख सकते हैं वो ब्लॉक पेंटिंग का कलेक्शन है और ये भी अपने आप में एक जो राजस्थान का जो ट्रेडिशनल टच है उसको कहीं ना कहीं ये दिखाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि कुछ राजस्थान के अलावा कुछ एक फ्लोरी लुक में हो तो उसके लिए भी आप देखेंगे कि यहाँ अलग-अलग कॉम्बिनेशन है बेडशीट्स का और जिसमें पिंक, ब्राउन, आपको डार्क ब्लू, नेवी कलर जैसे बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। इस तरह का भी आपको कलेक्शन मिल सकता है। ख़ास तौर पर समर्स के लिए जो बेस रखा गया है वो वाइट रखा गया है और उस पर अलग-अलग तरह के डिज़ाइंस और अलग-अलग तरह के कॉम्बिनेशंस के साथ ये जो पूरा बेडशीट कलेक्शन है ये यहाँ पर दिखाया गया है। तो समर सीज़न है, ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि एक कंफर्टेबल सी बेडशीट हो जो कि खूबसूरत भी लगे और साथ ही साथ गर्मियों के हिसाब से, समर सीज़न के हिसाब से आपको कंफर्ट कंफर्ट भी दे, तो आप इन कांथा वर्क और स्क्रीन ब्लॉक प्रिंटिंग जैसी कुछ बेडशीट्स जो हैं वो आप अपने घर लेकर आइए और देखिए कि आपका घर उन बेडशीट से कितना सुंदर लगता है।
एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से कल को सुधारने के लिए, मुझसे जानें। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग कल हनुमान जी को लाल फूल चढ़ाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 78%। वृषभ राशि के लोग घर में अगरबत्ती जलाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 66%। मिथुन राशि के लोग गायत्री मंत्र का जाप करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। कर्क राशि के लोग मंदिर में धूप अगरबत्ती जलाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। सिंह राशि के लोग आप मीठा कम खाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 60%। कन्या राशि के लोग हनुमान जी की आरती करें, लक साथ दे रहा है आपका 76%। तुला राशि के लोग दुर्गा जी की पूजा करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 79%। वृश्चिक राशि के लोग सूर्यदेव को जल दीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। धनु राशि के लोग शिवजी का नाम लें, किस्मत साथ दे रही है आपका 73%। मकर राशि के लोग गणेश जी की पूजा करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 77%। कुंभ राशि के लोग सूर्यदेव को प्रणाम करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। मीन राशि के लोग अपने इष्ट को याद कीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। शो के आखिर में चलिए अब आपको आज का पांचवा महा उपाय बताती हूँ। दुकान में बरकत नहीं है, दुकान की तिजोरी के पास महालक्ष्मी और गणेश जी की तस्वीर लगाएं। दुकान खोलकर साफ सफाई करने के बाद गणेश जी की पूजा करें, फिर लक्ष्मी जी की पूजा करके ही गद्दी पर बैठें। ऐसा करने से हमेशा बरकत बनी रहेगी। आपका नाम अर्पित है, आपका नाम कमल है या आपका नाम मीनाक्षी है? ए से लेकर जेड अल्फ़ाबेट तक आपका नाम जिस भी अल्फ़ाबेट से है, कल इसके बारे में ज़रूरी जानकारी दूंगी, तो कल का शो ज़रूर देखें। लेकिन अभी मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.